हर व्यक्ति का स्वभाब भूत भाविश्य सबकुछ उसकी राशी के अनुसार पहले से ही निर्धारित होता है और इसी अनुसार जोतिश भी व्यक्ति का भविश भी बताते हैं हर व्यक्ति के जीवन में खोने वाली घटनाएं सफलताएं वे असफलताएं सबकुछ राशी के अनुसार ही घटित होता है इसलिए हर चीज के लिए राशी चक्र को देखा जाना जरूरी होता है चाहें फिर वो पैसे का मामला हो व्यवसाय का या फिर शारी के महुरत निकालने का व्यक्ति का राशी उसके जीवन पर बहुत प्रवाब डालता है आप देखेंगे कि अक्सर समय समय पर इन राशियों पर ग्रह का प्रवाब भी पड़ता है कभी कभी लोगों की किसमत इन गरहों के बदलने से चमक जाती है कुछ ऐसा ही इस बार भी देखने को मिल रहा है जब गरहों की दशाब बदलने से ऐसा महासैयोग बन रहा है और इस से पांच राशियों की किसमत चमकने वाली है वैसे तो कुल 12 राशियां होती है जिन मैंसे ये इन पांच राशियों में किसमत खुलने वाली है वहीं आपको बता दें कि दुनिया बर में हर सक्ष अमीर बनना चाहता है लेकिल सबकि एक शापूरी नहीं हो पाती लेकिन इन में से कुछ व्यक्ति की इक्षा पूरी खोने वाली है क्योंकि सौ साल बाद ऐसा महासईयोग बन रहा है जिससे ये पांच राशी वाले लोगों को फाइदा होगा तो वाई ये कौन सी हैं वो पांच राशियां आपको बताते हैं मेश राशी इस राशी के जातकों का आने वाला समय अच्छा रहने वाला है और अभी तक जो भी इन्होंने महिनत किया है उसका फल इन्हें तब जाकर मिलेगा वही जितना ये लोग पर इश्रम करेंगे उससे ज्यादा धनेने प्राप्त होगा माता लक्षमी की इन पर आने वाले वक्त मैं करपाख होगी सला है कि अपनी खुशी के लिए दूसरों का दिल न दुखाएं वरना लक्षमी माता रूट सकती है कन्या राशी इस राशी के जातकों के लिए विशेश रूप से धन रस के रूग बन रही है हो सकता है ये रातो रात अमीर बन जाएं इसलिए ध्यान रहे कि ये कोई ऐसी गलती न करें जिससे माता लक्षमी इन से रूट जाएं ये राशी वाले ऐसा करके खुद को फसा सकते हैं सिंग राशी इस राशी के जातकों को कम से कम ज्यादा फल मिलने वाला है ये कम समय में ज्यादा कुछ हासिल कर लेंगे इसलिए ध्यान रहे कि अगर आप किसी कानूनी पचड़े में फसे हैं तो उसे छुटकारा मिलेगा ज़िए आप अपने आलस पर कावु करेंगे तो आपको आने वाले समय में कभी पैसे की कमी नहीं होगी वरश्यक राशी इस राशी के लोगों पर मलक्षमी की खास करपा होगी जिहां एक तरब तो आपके रुके हुए काम बनेंगे दूसरी तरब कोई नया वाहन भी खरीद सकते हैं इसके साथ ही इस बात का विशेश ध्यान रखें कि बुरी चीजों पर धन खर्च ना करें वरना कुवेर महराज आप से नाराज हो सकते हैं मीन राशी मीन राशी वालों की बात करें तो इन लोगों की कई परेशान या दूर हो जाएंगी इसके अलावा जो लोग नोकरी की तलाश में भटक रहें हैं उन्हें नोकरी मिल जाएगी इसके साथ ही पैसों से संबंदित सवी मुश्किलें भी खत्म हो जाएंगी बस इस बात का ध्यान रखें कि किसी भी काम को करने में बिल्कुल भी जल्दवाजी ना करें झाल प्यान रखें